और चलिए अब आपको सीधा Delhi लिए चलते हैं। Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal संबोधित कर रहे हैं।
सरकारी स्कूल हो गए, इतने शानदार गरीबों को अच्छी पढ़ाई मिल रही है। मन में ये आता है यार ये पचहत्तर साल में क्यों नहीं हुआ? इसका मतलब हो तो सकता था, जब हमने सात साल में कर दिया तो पचहत्तर साल में भी हो सकता था, क्यों नहीं हुआ पचहत्तर साल में? सोच के देखो, अगर आज पचहत्तर साल पहले देश के अंदर इतनी अच्छी शिक्षा का व्यवस्था हो जाती, अगर हमारे गरीबों के बच्चों को भी इतनी अच्छी शिक्षा पचहत्तर साल पहले से मिलने चालू हो जाती, आज देश कहां का कहां पहुंच जाता, गरीबी दूर हो जाती, अनपढ़ नहीं रहते लोग, कहां का कहां पहुंच जाता देश। टाइम पचहत्तर साल अपने खराब हो गए। इसीलिए आज मैं एक बड़ा ऐलान करने जा रहा हूं, आज मैं एक ऑफर कर रहा हूं। अपने पास समय नहीं है, देश ऑलरेडी पचहत्तर साल खो चुका है, हमें राजनीति नहीं करनी, हमारे लिए देश इंपॉर्टेंट है। अगर देश की कोई भी सरकार, चाहे वो BJP की हो, चाहे कांग्रेस की हो, चाहे किसी भी पार्टी की हो, कोई भी सरकार अपने अपने राज्य के अंदर Delhi जैसी अच्छी शिक्षा व्यवस्था करना चाहती है तो हम Manish Sisodia जी को थोड़े दिन के लिए उनको लोन पे दे देंगे। Delhi में अस्पताल भी बड़े अच्छे हो गए, मोहल्ला क्लिनिक भी बड़े अच्छे हो गए। तो अगर देश की कोई भी सरकार, चाहे BJP की हो, कांग्रेस की हो, किसी भी पार्टी की हो, अपने राज्य में अस्पताल अच्छे करना चाहती है, मोहल्ला क्लिनिक अच्छे करना चाहती है, तो हम थोड़े दिन के लिए Satyendar Jain को उनको लोन पे दे देंगे। हमारा मकसद ये नहीं है कि हम हर जगह चुनाव लड़ लड़ के जीते हैं, चुनाव लड़ हम, हम यहाँ पे कोई नेपोलियन नहीं है कि घोड़ा लेके चला था और एक के बाद एक। हमारा मकसद, हमारा मकसद देश है, देश आगे बढ़ना चाहिए। अगर दूसरी पार्टियों की सरकारें अपने अपने राज्य में शिक्षा व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था ठीक करना चाहती हैं, हम उनकी मदद करेंगे। हम चाहते हैं कि सारा देश आगे बढ़े। अगर वो लोग भी अच्छा काम करके उनको वोट मिले मिले, अपने को क्या है, देश आगे बढ़ना चाहिए। हमारे सामने देश है, हम तो चाहते हैं देश से भ्रष्टाचार खत्म होना चाहिए, देश में अच्छी शिक्षा सबको मिलनी चाहिए, अच्छे अस्पताल बनने चाहिए, अच्छे स्कूल बनने चाहिए, ये हमारा मकसद है। तो आज ये हम ऐलान कर रहे हैं, कोई भी हमसे मदद मांगेगा हम उनको मदद करने के लिए तैयार हैं।
पिछले कुछ दिन से मैं देख रहा हूं, ये कई देश के बड़े-बड़े नेता मिलके, आप लोगों ने भी टीवी में देखा होगा, सारे मिलके कह रहे हैं केजरीवाल आतंकवादी है, केजरीवाल। मेरे को थोड़ा सा हंसी भी आई। मैं उन सबको आज कहना चाहता हूं कि जिनको आप लोग, जिसको आप लोग आतंकवादी बोल रहे हो, आज वो आतंकवादी देश को 12,430 कमरे स्कूलों के समर्पित करता है। आज वो आतंकवादी ऐसे स्कूल बनाने जा रहा है, बना रहा है, जिसमें एक ही डेस्क पे बैठ के गरीबों के और अमीरों के बच्चे पढ़ रहे हैं। आज वो आतंकवादी भगत सिंह और बाबा साहब अंबेडकर के सपने पूरे कर रहा है। नेताओं को सबसे बड़ा डर और किसी चीज से नहीं लगता, स्कूलों से लगता है। क्यों लगता है? अगर शानदार स्कूल बन गए, अच्छे स्कूल बन गए, तो नेताओं को जात पात और धर्म के नाम पे वोट मिलने बंद हो जाएंगे। हमारे इन स्कूलों से, इन स्कूलों के अंदर हमारे ऐसे बच्चे देशभक्त, कट्टर देशभक्त बच्चे तैयार होंगे। ये हम स्कूल नहीं बना रहे, ये हम देशभक्त बनाने की फैक्ट्रियां बना रहे हैं। यहां से देशभक्त बन के निकलेंगे। और जब ये आज सोच के देखो, 5 से 10 साल के बाद जब ये बच्चे बाहर निकलेंगे, ये बच्चे किस आधार पे वोट देंगे? ये धर्म और जात के आधार पे वोट नहीं देंगे, ये देश के विकास के नाम पे वोट दिया करेंगे। इसीलिए कोई नेता स्कूल नहीं बनाना चाहता। ये लोग कहते हैं केजरीवाल सब कुछ फ्री करता जा रहा, फ्री करता जा रहा, फ्री करता जा रहा। मैं पूछना चाहता हूं कि अगर मैं Delhi में सरकारी स्कूल शानदार बना रहा हूं, जहां पे गरीबों को शानदार शिक्षा मिल रही है, गरीबों के बच्चों को, और अगर मैं उनको फ्री में शिक्षा दे रहा हूं, इससे बड़ा देशभक्ति का और राष्ट्र निर्माण का काम क्या हो सकता है? बच्चों को तो फ्री शिक्षा मिलनी चाहिए। गरीबों को अगर मैं अच्छे अस्पतालों में इलाज दे रहा हूं, शानदार सरकारी अस्पताल बना रहे हैं, तो इससे अच्छा पुण्य का काम क्या हो सकता है अगर गरीबों को दवाइयां, टेस्ट, इलाज फ्री में मिल रहा है। भगत सिंह ने एक नारा दिया था, इनकलाब जिंदाबाद। आज मैं एक नारा दे रहा हूं, इनकलाब जिंदाबाद, शिक्षा क्रांति जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। जोरदार तालियों से अभिनंदन करें उन भावनाओं का जो सर ने व्यक्त की हैं। और कहीं ना कहीं किसी ने कहा है कि मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर। मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में।
तो आप सुन रहे थे Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को, जिन्होंने अपने संबोधन का अंत एक नारे के साथ किया, शिक्षा क्रांति जिंदाबाद। ये नारा दिया मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने। उन्होंने ये भी कहा कि कई नेता आजकल मुझ पर आरोप लगा रहे हैं, कह रहे हैं कि मैं आतंकवादी हूं। आज वो आतंकवादी 12,400 स्मार्ट क्लासरूम दे रहा है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि देश में अगर कोई भी राज्य शिक्षा व्यवस्था को सुधारना चाहते हैं तो वो हमसे Manish Sisodia को लोन पर ले सकते हैं। तो आप सुन रहे थे Arvind Kejriwal को, जो अपने ऊपर लगे आरोपों पर सफाई देते हुए भी नजर आए। और आज उन्होंने 12,400 स्मार्ट क्लासरूम्स Delhi में स्टूडेंट्स को डेडिकेट किया है। और साथ ही ये भी उन्होंने कहा कि मुझ पर जो आरोप लगाए जा रहे हैं, मैं एक ऐसा आतंकवादी हूं जो बच्चों के लिए स्कूल खोल रहा हूं।